नमस्कार, मैं Deeksha Singh और Boldsky में आपका स्वागत है। आमतौर पर ऐसी धारणा है कि पितृपक्ष शुभ समय नहीं होता है। इस समय परलोक गई आत्मा धरती पर लौट कर आती है, इसलिए लोग शुभ काम करने और खरीदारी करने से भी डरते हैं। जबकि शास्त्रों और पुराणों में कहीं भी इस बात का जिक्र नहीं है कि पितृपक्ष शुभ समय नहीं है। दरअसल पितृपक्ष साधना का काल है। हिंदू धर्म में शुभ काम से पहले गणपति आराधना का नियम है। यही वजह है कि पितृपक्ष से पहले गणेश चतुर्थी से अनंत चतुर्दशी तक गणपति आराधना की जाती है। इस साधना की पूर्णाहुति नवरात्र की नौ दिनों की साधना से होती है। प्राचीन काल में पितृपक्ष को लोक और परलोक, आत्मा और परमात्मा के बीच संतुलन बनाने के समय के रूप में जाना जाता था। पितृपक्ष में अगर आप कोई भी खरीदारी करते हैं, जैसे वो वस्त्र की खरीदारी हो या वाहन की खरीदारी, इससे पितर नाराज नहीं होते और ना ही यह प्रेत का अंश हो जाता है। दिक्कत तब आती है जब आप साधनों के पीछे पितरों का ध्यान और उनका आदर करना छोड़ देते हैं। पितृपक्ष को अशुभ काल मान लेने की वजह से इन दिनों में बाजार काफी सुस्त रहता है। ऐसे में ग्राहकों को लुभाने के लिए बाजार में कई आकर्षक ऑफर आते रहते हैं। आप मन से अशुभ फल का विचार छोड़कर इन ऑफरों का लाभ उठा सकते हैं। इस बार पितृपक्ष के दौरान कई अच्छे शुभ योग बने हैं। इन शुभ योगों में खरीदारी और नया काम शुरू करना शुभ फलदायी होगा। इस बार पितृपक्ष में इक्कीस तारीख के दिन कई शुभ योग बने हैं। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग और रवि योग भी उपस्थित हैं। इन शुभ योगों में कोई भी शुभ काम, खरीदारी, निवेश करना शुभ फलदायी होता है। इसके अलावा सत्रह सितंबर को सर्वार्थ सिद्धि और अमृत सिद्धि नामक दो शुभ योग बन रहे हैं। इस योग में भी आप शॉपिंग कर सकते हैं। पंद्रह सितंबर और सत्ताईस सितंबर को सर्वार्थ सिद्धि योग बना है। आप इन तिथियों का भी लाभ उठा सकते हैं। पितर देवरूप होते हैं और उन्हें भी अपनी संतान और परिवार के लोगों की कामयाबी और खुशी से खुशी मिलती है। इसलिए मन में किसी तरह का वहम नहीं पालना चाहिए। आप इन दिनों सात्विक आचरण रखें और जो भी काम करें उसमें पितरों को भी धन्यवाद दें। अपनी खुशियों में उनका भी आशीर्वाद लें। इससे पितर नाराज नहीं होंगे और आपका कुछ भी अहित नहीं होगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। इसी तरह की अन्य जानकारियों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।